तो आज का अमारा टॉपिक है Concentration Terms Right देको दो टाइप की होती है Concentration Terms कौन कौन सी पहली होती है Temperature Dependent Temperature Dependent दूसरी होती है Temperature Independent तो Temperature Dependent कौन सी होगी हम बारी बारी सारी पढ़ेंगे पहले मैं आपको Listing करा रहा हूं एक हम पढ़ेंगे Percentage By Volume एक हम पढ़ेंगे Percentage By Volume यहां पर जब मैं लिख रहा हूं Percentage By Volume इसका मतलब है Percentage Volume By Volume एक हम पढ़ेंगे Molarity एक पढ़ेंगे Normality इधर हम पढ़ेंगे Percentage By Weight Percentage By Weight का मतलब है Percentage Weight By Weight Second, Mole Fraction Third, Molality वहां पढ़ेंगे Molarity यहां है Molarity और Fourth, Parts Per Million Parts Per Million जिसको PPM भी बोलते हैं Parts Per Million जिसको PPM भी बोला जाता है ठीक है? याद करने की ट्रिक क्या है? जिस भी क्वांटिटी में आपको वॉल्यूम नजर आ जाए वो सारी Temperature Dependent और जिन में वॉल्यूम ना नजर आए वो सारी Temperature Independent राइट? क्यों ऐसा क्यों होता है? मैं आपको Thermodynamics में सिखांगा कि Temperature Change करने से आपका Volume Change हो सकता है मतलब कुछ ऐसे Substance होंगे जिनको जब आप मिलाओगे जैसे आपने 2 लिटर लिया Substance A का और 5 लिटर लिया Substance B का आपने Mix कर दिया आपने सोचा कि 7 लिटर आएगा नया Volume लेकिन हो सकता है वो 7 से जादा आ जाए हो सकता है वो 7 से कम आ जाए और हो सकता है वो 7 भी आ जाए तो ऐसे Solutions के हम बात करेंगे जिनको Non-Ideal Solutions बोला जाता है जिनकी Mixing से जो आपको नया Volume मिलेगा वो कम या जादा हो सकता है लेकिन Mass का Temperature पर कोई Effect नहीं बढ़ता तो इसलिए Volume is Temperature Dependent Quantity That's why the Quantity in which Volume Appear They all are declared as Temperature Dependent ठीक है तो सबसे पहली Quantity हम लोग पढ़ेंगे Percentage By Volume यह हमारी First Quantity होगी आज की Chapter की Percentage By Volume या जिसको मैं Percentage VYV ऐसे Represent करूँगा ठीक है Definition जो मैं लिखवा रहा हूँ भही आपको याद करनी है इधर उधर की फलतू किताबों से कोई भी Definition आपको नहीं उठानी है जो मैं Definition लिखवा हूँ उसको याद करिए और भही आपके Questions को Solve कर भाएंगी ठीक है तो Percentage Volume By Volume की Definition लेखें सबसे पहले Volume of Solute Volume of Solute in ml पहली चीज़ Present इसका मतलब क्या है जैसे किसी ने मेरे सका कि मैंने आपको 10% Volume By Volume दे दिया किसी Substance A का तो इसका मतलब क्या है आप ऐसा बोलोगे कि इसका मतलब 10 ml उस Solution उस Solute A के 100 ml Solution में डले हुए है फिर से सुनो मेरे बात अगर मैंने आपसे कह दिया कि सपोज आपके पास 30% Volume By Volume Ethanol है तो इसका मतलब क्या है आप बोलोगे कि आपके पास एक Solution है जिसमें Ethanol का 30 ml डला हुआ है और वो Solution कितना है 100 ml ठीक है Percentage Volume By Volume का फॉर्मूला क्या होगा Volume of Solute upon Volume of Solution into 100 यह हो जाएगा आपका Percentage Volume By Volume का फॉर्मूला Volume of Solution कैसे निकालोगे Sir Volume of Solution होगा Volume of Solute plus Volume of Solvent ठीक है पर अभी तो आपने बोला था कि Solute और Solvent को Mix करोगे तो Solution का Volume जादा भी आ सकता है कम भी आ सकता है बिलकुल सही बात है लेकिन जब भी Question में कुछ ना दे रखा हो और जो की नहीं दे रखा होगा आपको यही मानना है कि आपका जो Solution बन रहा है वो Ideal है इसका मतलब Solute plus Solvent का Volume मिला कर जो Volume आएगा वही Solution का Volume रहा होगा ऐसा आप मान लेंगे ठीक हाँ इससे Related यह कब नहीं माना जाएगा यह मैं आपको पढ़ाऊँगा Class 12 के Second Chapter में जब हम बात करेंगे Non-Ideal Solutions की क्योंकि हमारा Chapter ही होगा Solution and Collegative Property तब मैं आपको सिखाऊँगा कि कहां पर हमें ऐसा मानना है तब तक के लिए बिंदास होकर आपको यह मान लेना है कि सारे Solution Ideal है ठीक और J.E. ने भी अब तक जितने सवाल पूचे हैं सारे Ideal Solution के ही पूचे हैं कि वही हमारे SLABUS में Non Ideal की Calculation हमारे SLABUS में नहीं है ठीक है तो यह हो गया हमारा Volume of Solution ठीक तीसरी बात नोट करके बहुत important बात लेने यह सारे concentration terms के लिए valid है क्या कि concentration terms are always defined with respect to solute आप हमेशा concentration terms को solute के respect में define करोगे solvent के respect में नहीं करोगे solution के respect में नहीं करोगे यानि कि देको definition पड़ो Volume of Solute present per 100 ml of solution मैं ऐसा नहीं बोलूँगा Volume of Solvent present per 100 ml of solution ना गलत हो जाएगी definition ठीक है concentration terms को हमेशा solute के respect में measure किया जाएगा यह पहला take-home point है आपको लेकर जाना है और इसको रट लेना है अब question कैसे आएगे तो सबसे पहले तो 11th based normal question देखते हैं फिर उसके बाद थोड़ा से उपर उठेंगे तो देखिए question note करें question कह रहा है आपके पास 30 ml है of ethanol is mixed with 45 ml of water water determine percentage weight by volume of ethanol थीक है तो बड़ाई simple question है कि बहुत परसेंटेज volume by volume निकालना है sorry weight by volume नहीं volume by volume है यहापर weight by volume तो पढ़ेंगे इसके आड़ percentage volume by volume of ethanol निकालना है तो percentage volume by volume कैसे निकालूंगा देखते हैं तो सबसे पहले उपर क्या लिखता हूँ volume of solute solute क्या है ethanol यहोँ क्यों कि Ethanol को डाला गया है पानी में राइट तो जिसको डालते हैं वो होता है solute जिसमें डालते हैं वो होता है solvent लेकिन अगर आपके पास दोनों चीज़ों में से एक चीज पानी है तो पानी is a universal solvent इस बात को रट लेना ठीक है आपको ये वाली बात पता है कि जब solute अगर solid है और solvent अगर liquid है तो मैंने बोली दिया कि solute solid है solvent liquid है याने कि अगर एक चीज solid है एक चीज liquid है तो आप हमेशा liquid वाली चीज़ को क्या मानोगे solvent और solid वाली चीज़ को क्या मानोगे solute पहले बाद लेकिन अगर आपके पास water आगया as a liquid और दूसरी चीज भी लिक्विड है तो water की quantity कुछ भी हो आप water को क्या मन लोगे हमेशा solvent ठीक है तो solute क्या है इसमें इथनॉल वो हो गया 30 ml volume of solution क्या होगा तो पानी है 45 ml solvent है पानी हमें solution का रखना है नीचे तो 30 प्लस 45 that is 75 तो नीचे आगया 75 ml into 100 राइट तो ml से ml कैंसल इसको काट लो 5 जा 5, 5, 5, 25, 5, 2, 10, 20, 5, 3, 15, 5, 4, 20, 3, 10, 30 क्या आगया 40% क्या आगया 40% तो यह तो आपका बोल्ड लेवल का question हो गया class 11 में जैसे आता है थोड़ा ऊपर उठते हैं अगला question उट करें अगला question उट करें अगला question उट करें लेके how many अग्योर लो लूट लोर लोड लोड़ लोड़ और लोड़ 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 बादिए a solution containing 80% by volume of solvents. कोशन को टेम्ट करें कोशन सिंपल है बस ध्यान से कोशन को पढ़िएगा गलती करवाना चा रहा है आपसे कोशन कोशन करना चा रहा है इसा गलती करें का रहा है झाल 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 चलिए देखते हैं आई होप आप लोगों निकर लिया होगा तो सबसे पहले तो कॉस्चिन में गलती कहां कर भाई है कॉस्चिन में दे रखा है 80% by volume of solvent और अभी मैंने आपको सखाया था कि सारे के सारे concentration terms के वल solute के respect में डिफाइन होते हैं तो अगर मेरे पास लिखा हुआ है 80% by volume of solvent तो इसका मतलब है 20% by volume of solute तो जो percentage VYV दे रखा है वो क्या है 20% है 80% नहीं है याद रखिएगा तो 20 तो यह हो गया और how many ml of solute should be added in 300 ml of water मुझे volume of solute पता नहीं है V माल लेता हूँ तो volume of solution हो जाएगा V plus 300 into 100 सही है यहाँ से V solve पर लो तो यह कितना हो गया 20V plus 6000 is equals to 100V तो 80V is equals to 6000 तो V हो गया 6000 अपों 80 यह कैंसल 2 4 जा 8 300 2 2 जा 4 150 75 75 ml याने कि आपको 75 ml solute add करना होगा अगर आपको 80% by volume of solvent प्रपेर करना है तो ठीक है यह हो गया आपका पहला percentage volume by volume अब यह हो गया आपका पहला percentage volume by volume अब यह हम बहुत देखो मैंने एक सवल आपको board level के करवा दिया एक आपको competition level के करवा दिया अब हम सबसे पहले सारे concentration terms देख लेंगे ठीक है फिर उसके बाद जो questions बनेंगे questions की tension आपको नहीं ले नहीं आप mole part 1 में देख चुके हो हम कुछ नहीं छोड़ेंगे हम सब कुछ करेंगे हम 11th भी cover करेंगे moleampiard भी cover करेंगे need भी cover करेंगे वो mix करेगा दो concentration terms को तीन को और सबसे प्यारा और फेवरेट है उसका molarity और molality और वो उसी में weight by volume, weight by weight, mole, fraction सबको चैर करके एकदम मसाला बनाके आपको देता है और आपसे जाता है solve करेंगे तो मैं आपको इतने प्यारे-प्यारे direct formulas दोंगा उनसे भी कर पाओगे और एक बहुत भ़िया ट्रिक सिखाऊगा जिसका नाम है डबबा method मैंने एक डबबा method बनाया उसको सीखेंगे बड़ वो last नहीं उससे आपको कोई भी formula रटने की दूरत नहीं पड़ेगी उस डबबा method में चीज़ें डालना आपको answer आ जाए लेकिन पहले सारी definition प्रॉपर अच्छे से समझते हैं ताकि हमें concept clear हो जाए अगला concentration term है हमारा percentage weight by volume percentage weight by volume चलिए इसका मतलब क्या है weight of solute present per hundred ml of solution weight of solute present per hundred ml of solution यानि कि अगर किसी ने मेरे से कहा कि मेरे पास एक सो एमेल पानी है और उसमें 30 ml water में इसका मतलब प्रोटल हो गया hundred ml solution ठीक है चलिए तो percentage weight by volume का formula क्या हो जाएगा weight of solute अपॉल्यूट अपॉन वॉल्यूम और सॉल्यूशन इन्टू 100 फॉर्मूले को ध्यान से देखते ना सब डेफिनेशन से बन रहे हैं weight of solute upon volume of solution इन्टू 100 ठीक है question देखते हैं कैसा आएगा तो अब एक question तो सीदे सीदे वैसा ही आ सकता है कि वही volume of solution दे रखा है weight of solute दे रखा है इन्टू 100 कर दो percentage weight by volume निकान लेकिन मैं आपको दिखा रहा हूं कि किस तरीके के और different different variation आ सकते है question में एक तो बहुत अच्छा question AI PMT 2015 में पूछा गया है उसको भी करेंगे पहले दूसरा करते है question क्या कह रहा है 5 moles of blue golds is dissolved in 1.1 kg of water if density of solution is 1.25 gram per ml determine percentage weight by volume of glucose चलिए attempt करें झाल थाल तूस्ट तूस्ट स्वाओ्श प्रीड़ स्वाइश तूस्त छंश तूस्त चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है पाच मोल ग्लूकोस के हैं आपने उनको डिसॉल किया है 1.1 kg of water ठीक है भई इफ देंसिटी ऑफ सोल्यूशन इस 1.25 ग्रैम पर एमल डेटर्माइन परसेंटेज वेट वाई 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 यह क्या होता है वेट ऑफ सॉल्यूट सॉल्यूट क्या है ग्लूकोस ग्लूकोस का वेट दे रख्या है क्या नहीं मोल्स दे रख्या है ठीक है तो मोल्स से क्या वेट निकाल लोगे हाँ सर मोल्स मैं अगर मोलर वेट का मल्टिप्लाई कर दूँ जो मोल में सीखा था तो वाई से वेट आ जाएगा तो ग्लूकोस का वेट तो C6, H12, O6 और अभी तल आपको याद भी हो गया होगा इसका वेट 180 ग्रैम होता है तो 5 इंटू 180 ये तो हो गया वेट ओफ सॉल्यूशन ठीक है सर वॉल्यूम ओफ सॉल्यूशन तो दे नहीं रख्या है कोई बात नहीं इंटू 100 ठीक है अब सारा खेल क्या है आपको वॉल्यूम ओफ सॉल्यूशन निकालना है ठीक है तो आपको डेंसिटी ओफ सॉल्यूशन दे रख्या है कितनी 1.25 ग्रैम पर एमाली है ना ठीक है अगर मुझे वेट ओफ सॉल्यूशन पता चल जाए तो डेंसिटी इस इक्वस टू वेट अपॉन वॉल्यूम से हो वॉल्यूम ओफ सॉल्यूशन निकाल लूँगा हां तो वेट ओफ सॉल्यूशन कैसे पता लगेगा कि सर देखो आपको पांच मोल तो सॉल्यूट के दे रख्या है तो आप यहां से पांच इंटू 180 कर दो तो यहां से आपको वेट ओफ सॉल्यूट मिल जाएगा और सॉल्यूमेंट का मास आपको दे रख्या है तो आप दोनों को एड कर लो तो मैंने का ठीक है भई वेट कैसे निकालूँगा 180 इंटू 5 प्लस 1.1 kg लेकिन याद रखना ग्लूकोस का मास आपने ग्राम में लिया है और देंसिटी भी आपको ग्राम पर एमिल में दे रख्या है तो यहां 1.1 मत एड कर देना इसको चेंज कर लेना पहले ग्राम में तो 1100 ग्राम होगा तो 185090 यह हो गया 900 प्लस 1100 देट इस 2000 तो 2000 ग्राम आगया मास डेंसिटी है 1.25 वॉल्यूम निकाल लोगे क्या हाँ सर वॉल्यूम ओफ सॉल्यूशन हो जाएगा आपका 2000 यानि की वेट अपन डेंसिटी 1.25 ठीक है बई ओके तो 1.25 को क्या मैं 5 अपन 4 लिख लू अब यह कैलकूलेशन सिखा रहा हूं मैं आपको कैसे करते हैं 1.25 को हम लोग 5 अपन 4 लिख सकते हैं इसको अगर मैं यहां से अटा दूँ और 5 अपन 4 लिख दूँ तो 4 उपर पहुंच जाएगा और 5 से इसको काट सकता हूं 400 टाइम्स तो यह हो गया 1600 तो यहां पर पुट कर दो % weight y volume is equals to 900 अपन 1600 इंटो 100 2 0 से 2 0 cancel यह हो गया 4 4 जा 16 यह हो गया 4 2 जा 8 4 2 जा 8 4 5 जा 20 यह हो गया 225 अपन 4 4 5 जा 20 4 6 जा 24.25 इतना आ गया आपका अंसर 56.25% परसेंट सिंपल चली अब करते हैं AI PMT 2015 का कॉश्चन नीट वाले लोग सापधान आप लोगों के लिए कॉश्चन आ रहा है जो आ चुका है नीट में 57.25% 29.25% क्वश्चन के रहा है क्वश्चन के रहा है लोगो तरी मास आप the PPT formed when 50 ml of 16.9% weight-by-volume solution of AGNO3 is mixed with 50 ml of 5.8% weight-by-volume NaCl solution चलिए शुरू हो जाएं बहुत ध्यान सा अगर आपको definition आती है ना अगर आपको चीजों की concept की clarity है तो आप से question हो जाएगा इस बात की तो tension नहीं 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 है कि exam में अगर नया question आया तो हम सोचेंगे कैसे क्याकि मैं आपके लिए नया तो कुछ छोड़ूंगा ही नहीं mole part one में आपको यह तो realize होई गया होगा हर type proportion जो भी exam में बन सकता है वो आपकी आँखों के सामने से गुज़र चुका होगा यह मेरा promise है बस values चेंड लोगी है exam में वो आपको लगानी है तो देखो question क्या कह रहा है question कह रहा है 50 ml 16.9% weight y volume solution है agno3 का तो सबसे बहले तो 16.9% weight y volume को decode करो क्या मतलब है सर इसका मतलब है 16.9 gram agno3 के present है 100 ml solution में और question में मुझे दे रखा है 50 ml तो बेटा अगर 100 ml में 16.9 है तो 50 ml में कितने होंगे आपने का सर आदे तो 16.9 का आदा कर दो 286, 248, 2510 यानि कि आपको agno3 का मास पता चल गया मैंने का ऐसे ही इसका भी निकाल लोगे आपने का बिलकुल सर मैंने पूचा 50 ml ने-सी-ल का मतलब क्या है आपने का 5.8 divided by 2 क्योंकि 100 ml में 5.8 ग्रैम है तो 50 ml में इसका आदा होगा तो 224, 298, 2.9 ग्रैम प्रेजेंट है मैंने का ठीक मैंने का agno3 को जब आप मिक्स करोगे सर मुझे agno3 दे रखाए 8.45 और मुझे naCl दे रखाए 2.9 और मुझे से पूछाए यह क्या आपको अब पता चल गया क्या क्या करवा रहा है वो आप से देखो उसने कितना कुछ मिक्स कर दिया आपको दोनों के मास दे रखे हैं दोनों के मॉलर मास से डिवाइड करो उसके बाद चेक करो लिमिटिंग रियजेंट कौन है और लिमिटिंग रियजेंट के हिसाब से रियक्शन को आगे लेकर जाओ और फिर जो आएगा वो AGCL का मॉल आएगा फिर उसमें भी AGCL के मॉल में उसके मास से मल्टीप्लाई करना फिर जो आन से निकल कर आएगा वो आपको आप्शन में दे रखा था ये थी AIPMT 2015 की महिमा उसने मॉल टू मॉल वन सबको मिक्स करा के आप से खुब भड़िया कौशन पूचा और नीट ने सही बता रहा हूँ इतने भड़िया कौशन पूचे हैं कभी कभी जेई में उसके सामने फिका पढ़ जाता है दिस कौशन इस अमंग दैम तो चलिए AGNO3 का मास निकालते हैं पूरा कॉशन मैं आपको करवाता हूँ AGNO3 का मास निकालते हैं कैसे निकालेंगे सर AG का होता है 108 सर नाइट्रोजन का होता है 14 सर ऑक्सीजन का होता है 16 16348 इन सब को प्लस करो 16 और 4 20 4 इक पांच 6,7 2 1 170 आगया इसका और NACL का कितना हो जाएगा 58.5 ठीक है अब सब पहले तो ये तो दोनों के मोल्स आगए ना अब LR निकालो LR कैसे निकालेंगे सर डिवाइट देते हैं और जिसकी वैल्यू कमाए वही हो जाएगा LR तो 2.9 में 58.5 का डिवाइट देने की कोशिश करते हैं वही तो 0.0 ये लगबग लगबग 5 5.5 बार जाएगा ये ना क्योंकि 5.5 जा 25 होते हैं और 8.5 जा 40 होते हैं तो ये लगबग लगबग नियरली अबाउट 5 के आसपस चला जाएगा और 170 का अगर मैं करता हूं 8.45 में तो ये तो सीधे-सीधे देख रहा है ये तो 0.0 कुछ जाएगा जोकि 8 में तो डिवाइट जाएगा नहीं तो आप पॉइंट को आगे बढ़ाओगे 84 में देने की कोशिश करोगे वो भी नहीं जाएगा तो फिर एक और आगे बढ़ाओगे और 75,035 तो ये तो 8.50 हो गया ज्यादा चला गया हमें 8.45 चाहिए तो यानि कि ये थोड़ा से कम होगा 0.049 के असपस रहा होगा तो ये लगबग लगबग 0.049 आया और ये नियरली अबाउट 0.5 आया तो इसका मतलब LR कौन हो गया? AGN03 हमारा LR हो गया अगर AGN03 हमारा LR है तो इसका मतलब AGCL के मोल्स भी कितने बने होंगे? 0.049 क्यों? चुकि एक से बनता है एक तो 0.049 से बनेगा 0.049 ठीक है? AGCL के मोलिकुलर वेट से मल्टिप्लाई कर दो तो AG का 108 और उसका 35.5 जोड के हो गया 108 प्लस 35.5 143.5 राइट? इसका मल्टिप्लाई दे लेना 7 ग्रैम आंसर आ जाए साथ ग्राम अंसर था, ओप्शन था एक 7 ग्राम, मैं आपको ओप्शन भी अगर देखना चाहाँ, तो मैं दे देता हूँ अब आपको, चाहाँ तो question को complete कर लो, तो A option था 7 ग्रैम, B option था 14 ग्रैम, C option था 28 ग्रैम और D option था 3.5 ग्रैम, यह दिये थे नीटने option, तो इस तरीके से होना था यह वाला कोश्चन आपका, ठीक है जी, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अगला concentration टर्म लिखें, Molarity, कोई भी एक्जाम हो, सबकी आँखों का तारा Molarity, और Molarity अगर समझ में आ गया तो यह समझ लो, तो फिजीकल के दसों के दस चप्टर में Molarity इतना यूज़ होगा, इतना यूज़ होगा, कि आप परेशान हो जाओगे, बिना Molarity के आइनिक का सिंगल कोश्चन नहीं होगा, मतला अगर मैं आपको आइनिक के 200 कोश्चन करवाँगा, तो यह मेरी गैरंटी है, दोसों के 200 कोश्चन में Molarity आईगी, अगर मैं आपको थर्मो डाइनिमिक्स करवाँगा, तो Molarity आईगी, गैशियस करवाँगा, Molarity आईगी, चैमिकल एक्कुलिब्रियम का सिंगल कोश्चन ऐसा नहीं होगा, जो बिना Molarity के हो जाए, Solution Collegative Property, Molarity आईगी, Chemical Kinetics, Molarity आईगी, Electro Chemistry, Molarity आईगी, यानि कि Physical के हर चैप्टर में Molarity बार बार दसियों बार आईगी, और Mole Part 1 तो हर Physical Chemistry में लगेगा, Mole Part 1 तो यह समझे लो, Chemistry का अभेंग हिस्सा है, अब तो वो आपके साथ जुड़ जाना चाहिए, ठीक, चलिए, तो सबसे पहले तो Molarity की Definition लेखेंगे, क्या होती है Molarity की Definition, Definition है, Number of Moles of Solute प्रेजेंट पर लीटर ओफ Solution, Number of Moles of Solute प्रेजेंट पर लीटर ओफ Solution, यानि कि अगर मेरे से किसी ने काट, 2 Molar Solution है आपके पास, इसकी यूनिट मतलब इसको डिनोट करते हैं, बड़े Amps है, है ना, Molar, इसको बोलते हैं Molar, तो 2 Molar Solution का मतलब क्या है, आप बोलोगे, 2 Moles of Solute, Dissolved in, 1 L of Solution, इसका मतलब यह है, ठीक है, तो Molarity का formula क्या हो गया, Molarity का formula हो गया, नंबर ओफ मोल्स आफ शॉल्यूट अपॉन वॉल्यूम ओफ सॉल्यूशन इन लीटर, यह मेंशन करना बहुत ज़रूरी है, इन लीटर, अगर किसी का मन हुआ नहीं सर, हम तो मिली लीटर में लिखेंगे, तो भई, लिख ले और क्या, हम कहां रोप सकते हैं किसी को, तो लिखोगे तब नंबर ओफ, Moles of, Solute, अपॉन, Volume of, Solution, In ml, बट मल्टीप्लाई कर देना, फिर थाउजेंड से, खूब लिखो आप, लेकिन फिर मल्टीप्लाई कर देना, थाउजेंड से, ठीक है, चलिए, इतनी बात हो गई, अच्छा, तो अगर कहीं पर लिखाओ, M, इसका मतलब आप समझ लेना, molar, अगर कहीं पर लिखाओ, M by 2, इसका मतलब होता है, semi-molar, तो अगर कुछ दे रखाओ, semi-molar solution, तो समझ लेना, M by 2 solution, अगर कहीं लिखाओ, M by 10, इसका मतलब है, decimolar, अभी इनका क्या-क्या यूज़ होता है, सब कर लेंगे, बात, ठीक है कहीं लिखाओ M by 5 इसका मतलब है पेंटी मोलर मोलर सेमी मोलर डेशी मोलर पेंटी मोलर ठीक है जी इतनी बात हो गए तो सबसे पहले कुछ कॉशन्स देख लेते हैं ना सिंपल सिंपल से बिल्कुल लल्लू-ल्लू से कॉश्चन्स देखेंगे कुछ भी बड़ी बड़ी बात नहीं करनी है आज molarity को उपर पहले molarity पर comment करते हैं देखो बहुत सारी variety बनती है सारी variety के question करेंगे 1.26 gram of hydrated oxalic acid was dissolved dissolved in water to prepare 250 ml of solution calculate molarity of solution calculate molarity of solution तो देखो सबसे पहले तो hydrated oxalic acid का मतलब क्या है अब मैं आपको बिल्कुल वो ऐसे बच्चों वाले question नहीं दे रहा कि NACL को डाल दिया वो सब को पता है अब मैं आपको formula भी लगाना सिखा दे रहा हूं और ताक कि आपको question में पुछ एक दो तीन बात और सिखा दे रहा हूं उसी के साथ ताक कि आपको चीज़े अच्छा ऐसा भी होता है तो देखो oxalic acid का formula क्या होता है oxalic acid होता है COOH COOH यह हम पहले बात कर चुक है mixture analysis में राइट इसी को आप ऐसे भी लिख सकते हो कि इसमें 2 hydrogen है 2 carbon है और 4 oxygen है तो H2C2O4 बट hydrated का मतलब क्या है hydrated का मतलब होता है sir कि उसमें कुछ ना कुछ water of crystallization add होंगे जैसे हमने कल एक कोशन किया था BACL2.2H2O था उसमें तो इसमें क्या होगा कुछ molecules add होंगे तो आज से आपको यह रट लेना है oxalic acid जब भी hydrate होता है तो उसके अंदर 2 molecules of water of crystallization होते हैं यह आज से हम रट लेंगे जैसे हमने रट रखा है कि washing soda में 10H2O होते है जिप master of Paris में half H2O होता है BACL2 में कल देख लिए ते 2H2O होते हैं आज एक और लिया H2C2O4 में भी 2H2O होते हैं और H2C2O4 oxalic acid कहलाता है ठीक है तो अगर कोई मुझ से oxalic acid का mass पूचेगा या formula पूचेगा मैं केवल H2C2O4 का mass निकाल के दे दूँगा लेकिन अगर कोई मुझ में 2H2O का mass भी add करके बताऊंगा तो मुझ से कहा है 1.26 gram hydrated oxalic acid को dissolve किया पानी में ताकि solution बन जाए 200 ml का calculate करिये molarity तो molarity क्या होता number of moles of solute सर मुझे तो mass दे रखा है तो मैंने का bitumolar mass निकाल ले तो H2O2 प्लस carbon 24 प्लस oxygen 64 प्लस H2O का mass होता है 18 18 दूज़ा 36 इसको solve करें यह mass आजाएगा 126 ठीक अगर मुझ से कोई oxalic acid का पूचता तो मैं 36 minus कर देता answer हो जाता 96 mass है ठीक है यह जो भी 96 नहीं 88 mass है राइट नहीं 90 mass है एक बार एड़ कर लेते हैं 40 40 90 mass है तो यह हो गया 90 mass केवल oxalic acid का और 90 मा 36 एड़ करती है तो 126 mass हो गया hydrated oxalic acid अगर हम से तो molarity बूची थी तो 1.26 upon 126 यह तो हो गया moles of solute right अच्छा denominator में क्या लिखते है sir volume of solution मैंने का volume कितना है आपने बोला 200 अब आपने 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 फॉर्मूला बताया था अगर volume solution का ml में लिखा तो multiply by 1000 कर देना मैंने का ठीक है कर दो इसका मतलब क्या हो गया विसको solve कर लो यह हो गया 100 100 से यह कटा 10 टाइम्स यह हो गया यह तो molarity आ गई 1 upon 25 that is 0.04 molar solution है मेरे पास 0.04 molar है मेरे पास ठीक है अच्छी बात है आगे बढ़ते हैं थोड़ा और लेवल बढ़ाते हैं और किस टैप यह question बन सकते हैं पर देखिए यह पहले टापका question आपने देख लिया simple formula based जिसमें moles ना देकर उसने आपको mass दे दिया आपने mass को moles में change किया और वहीं पर मैंने एक चीज़ आपको hydrated oxalic acid के बारे में सिखा दी आगे बढ़ते हैं अगला question है 2.5 ml of 1 molar NaOH है आपके पास आपने उसको mix किया अनदर solution के साथ क्या है वो 3.5 ml of 0.5 molar NaOH यह है आपके पास ठीक है ठीक है सब देन find out the molarity of resulting solution resulting solution की molarity आपको बतानी है आपके option है 0.80 molar यह need का question है B है 1.0 molar शायद C है 0.73 molar शायद और D है 0.50 molar इन में से शायद एक option सही होगा कोशिश करें और शायद क्यों लगा रहे हो अरे नहीं मतलब एक ही option ठीक होगा आप करिए कैसे करेंगे यह तो नई type का question है इसमें तो molarity और volume दे रखा है हर जगा कर दो सोचते रहें करते रहें रुकना मना है खूब सारे कोश्चन करेंगे अभी तो मोलरिटी पर एक ही फॉर्मूले पर आपको डिफरेंट डिफरेंट वेराइटी दिखाऊँगा फिर धीर धीर हम लोग आगे बढ़ते चलेंगे चले मैं आपको कराता हूँ देखो सबसे पहले तो हम बिलकुल अपने देश ही मेथड से करते हैं जो हमने सीखा है फर उसके बाद मैं आपको एक फॉर्मूला भी बताऊंगो जो किताओं में लिखा होता है अलाकि बखवास फॉर्मूला है कुछ है नहीं उसमें देखो आप आपको इतने मॅलम और इतने मॉलर सेयुषिह शुशं दे रखा है अपसे करा गया है इसको mix किया है आपने तील 0.5 ओल Χ दूछ तो बताओं मॉलारिटे रिजल्टिंग सिल्टेड़िशं टीक है थिक साहे आपको तो कुछ न इस पता ऐता मोल्स मॉलेटेशंठ सोल्यूश upon volume of solution into या फिर इतना ही अगर यह ml में है तो into 1000 ठीक है मैं मान कर चलना हूँ यह ml में है क्या आपको solution का volume पता है आपने का सर पता तो है मैंने का कैसे कि देखो सर यह 2.5 ml दे रखा है और यह 3 लीटर दे रखा है अरे यारी का मुझे इसको भी लीटर कर लो दोनों को लीटर रहने दे ठीक है थोड़ा से चेंज कर लीजेगा यह 2.5 लीटर दे रखा है यह 3 लीटर दे रखा है है ना तो मुझे solution का volume पता है सर मैंने कितना कि 3 लीटर पहले था आपने धाई लीटर बाद में मिला दिया तो गया 5.5 मैंने का लीटर में लिखा है तो 1000 हटा दूँ आपने का हटा दो सर मैंने हटा दिया ठीक है लेकिन नंबर ओफ मोल्स ऑफ solute कहां से लाँगा तो आपने का सर सर मोलरिटी इस इक कोस तू नंबर ओफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट अपन वॉल्यू मोल्यूम होता है तो पहला वाला जो दे रखा है न उसमें आपने वॉल्यूम दे दिया है गलती से और आपने मोल्स निकाल लीजिए ना कैसे multiply कर दो 2.5 आ गए पहले के मोल्स ऐसी दूसरे में मोलरिटी और वॉल्यूम में मॉल्टिप्लाई कर दो तो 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 टोटल मोल्स कितने हो गए 4 और 4 अपान 5.5 कर दीजिए जो भी आंसर आएगा 0.728 के असपास आएगा यानि की 0.73 यह हो गई आपकी resultant solution की मोलरिटी तो इसका मतलब हो सकता है वो आपको दो अलग solution दे आपको mix करवाए और mixing के दोरान आपसे मोलरिटी पूछे ठीक है तो अब कितावों में एक formula लिखा होता है आप भी लिख लीजिए वो मोलरिटी ओफ ऐसा लोको मोलरिटी ओफ नॉन रियक्टिंग mixture आपके पास एक mixture है जिसमें कोई भी reaction नहीं हो रही है एन्योच जाकर एन्योच से reaction थोड़ी करेगा तो ऐसे solution की अगर आपको मोलरिटी निकालनी है तो पहले mod लगाई फिर क्या करिए m1 v1 plus m2 v2 upon v1 plus v2 कर दीजिए जो भी answer आएगा वो आजाए तो पुराने वाले question में लगा कर देखते हैं पहले mod लगाई ये लगा दिया sir m1 v1 पहले की molarity इंटू पहले का volume तो 1 इंटू 2.5 plus दूसरे की molarity इंटू दूसरे का volume 3 इंटू 0.5 upon दोनों का volume का addition that is 2.5 plus कितना है 3 तो 5.5 इसको solve करोगे तो भही आ जाएगा 4 upon 5.5 that is 0.0 0.728 right 0.728 molar ये हो गई आपकी resultant molarity ठीक अच्छा ये हो गई आपका दूसरे type का question कि भाई जब ऐसे करके आपको volume और molarity दे रखियो तो आप moles निकाल कर काम चला सकते हो तो मैंने आपको moles निकालना भी सिखा दिया मोल्स निकाल कर कैसे करोगे और मैंने आपको जो किताओं में एक गटिया सा formula लिखा होता वो भी बता दिया गटिया नहीं कभी-कभी अच्छा भी लगेगा आपको आएनिक में खुब स्वार और झित क्झेड नहीं करेग इसिवेर prosecutors decimolar aqueous H2SO4 solution खीक है आप से काये calculate volume in liter of a semi molar NaOH solution required to neutralize 200 ml of decimolar aqueous H2SO4 तो सबसे पहले तो NaOH और H2SO4 जब react करेंगे तो क्या reaction होगी पहले reaction लेक्षिन लेक्षिन अराम से तो सरफ NaOH plus H2SO4 will give me Na2SO4 plus H2O acid plus waste when react from salt and water reaction को balance करें reaction balance होगी ठीक है ठीक है अब मुझसे कह रहा है कि आपको volume दे रखा है semi molar NaOH solution का आपको निकालना है राइट semi molar का मतलब क्या है molarity हो जाएगी 1 by 2 है ना M by 2 का मतलब क्या है 1 by 2 ठीक है तो molarity दे रखी इसकी 1 by 2 और H2SO4 की कितनी दे रखी है 1 by 10 ठीक है लेकिन आपको पता है इसका volume कितना है 200 और इसका volume मुझे पता नहीं है ठीक है ठीक पर आपको यह तो पता है कि volume into molarity क्या हो जाता है सर मोल्स हो जाते हैं लेकिन सर वो जो molarity आप निकालते थे ना उसमें volume जो होता था वो ml में नहीं लीटर में होता था तो या तो आप मिली मोल्स बोलो राइट क्योंकि आपने volume मिली लीटर में लिया है तो जो मोल्स भी आएंगे वो मिली मोल्स आएंगे मोल्स नहीं आएंगे और अगर आपको मोल्स चाहिए तो आप मिली लीटर को मैं लीटर में convert करो पहले तो मैंने का ठीक है मैं लीटर में convert कर लेता हूं तो यह हो जाएगा 0.2 लीटर अब जब इसको divide दोगे तो 0.02 मोल्स आगए किसके H2SO4 के यहां से देखते चलना मोल्स को add कर रहा हूं मैं बस stoichiometry को add कर रहा हूं और मोल एरेटी के तो H2SO4 के क्या आगए सर मोल्स आगए ठीक है तो अब stoichiometry क्या कहती है कि एक मोल H2SO4 को neutralize करने के लिए दो मोल एन्यों ह के चाहिए तो 0.02 को neutralize करने के लिए कितने चाहिए होंगे सर एक को 2 चाहिए तो 0.02 को 0.04 चाहिए फिर भी आपको नहीं आ रहा तो आप इसको X माल लीजिए और वही खेलिए 2 upon X equals 1 upon 0.02 तो X आगया 0.04 चैसे आप कमण करें दौनों मेतड सिखा रखे हैं एक स्मार्ट मेतड और अगर स्मार्टनेस नहीं आ रही है दिमाग में तो वही लिख कर कर लो ऐसे करके तो X आगया आपका 0.04 पर ये तो क्या है सर मोल्स हैं ये तो आप से क्या बूचाता सन मेरे से तो वॉल्यूम बूचाता बट मुझे तो पता है कि मोलरिटी इस एक्वस टू नंबर ऑफ मोल्स अपान वॉल्यूम नंबर ऑफ मोल्स कितने हैं 0.04 तो वॉल्यूम कितना आ जाएगा 0.08 लीटर 0.08 लीटर वॉल्यूम आ गया यानि की 80 ml वॉल्यूम आ गया कुशन में लीटर में ही पूचा था था हमने लीटर में ही सॉल्व कर दिया ठीक है बई इस तरीके से आपको यह वाला कुशन अटेम्ट करना था कुछ नहीं करना है बस कुश्चन को रिवाइस करिए देखिए मैं क्या अप्रोच लगा रहा हूं कुश्चन सेम ही है बस इसमें एक मैंने मोलरेटी को कुदवा दिया है कुश्चन अब मैं आपको करेंगे मोलरेटी में बिल्कुल मैं आपको स्ट्रॉंग बना दूंगा उसकी टेंशन बिल्कुल ना ले बस जो जो मैं करवा रहा हूं उसको घर पर जाकर उतना रिवाइस करते रहें ठीक है तो आज के लिए इतना